नमस्कार, जय हिंद। All Exam Guide Guru का यूट्यूब चैनल आप सभी देख रहे हैं। दोस्तों भी एग्जाम हो, ये क्वेश्चन आपको 100% आएंगे। हम करेंगे रिवीजन, इसलिए सुपर फास्ट स्पीड रहेगी। करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना देर के हुए। बस आपसे एक लाइक चाहिए, हमारी मेहनत के लिए एक लाइक अभी से कर दीजिए। करते हैं स्टार्ट। मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा है? तो मानव की त्वचा। जिप्सम का रासायनिक सूत्र क्या है? तो C A S O four into two H two O. Electron volt इकाई है किसकी? तो ऊर्जा की इकाई है इलेक्ट्रॉन वोल्ट। द्रव सोना कहलाता है तो पेट्रोलियम को द्रव सोना कहा जाता है, लिक्विड गोल्ड। सफेद स्वर्ण किसे कहा जाता है? तो प्लेटिनम को सफेद सोना कहा जाता है। पेनिसिलिन एंटीबायोटिक प्राप्त करते हैं तो फफूंदी से पेनिसिलिन एंटीबायोटिक प्राप्त करते हैं। प्लास्टर ऑफ पेरिस जिसको C A S O four into half H two O, आधा पानी का रासायनिक नाम क्या होता है? तो कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट कहा जाता है। चूना पत्थर जिसको लाइमस्टोन कहते हैं, इसका रासायनिक नाम क्या है? रासायनिक नाम बहुत सारे पूछे हैं, कैल्शियम कार्बोनेट का, कैल्शियम बाइकार्बोनेट का और भी अदर। कैल्शियम कार्बोनेट बोला जाता है C A C O three. Hydrogen के समस्थानिकों की संख्या कितनी है? तो तीन है। रेडियो सक्रियता की इकाई क्या है? तो क्यूरी रेडियो सक्रियता की इकाई है। परमाणु भार अंतरराष्ट्रीय मानक क्या है? तो सी बारह कार्बन बारह। कैल्शियम कार्बाइड पर जल की प्रतिक्रिया द्वारा उत्पन्न कौन सी गैस होती है? तो एसिटिलीन गैस होती है उत्पन्न। कृत्रिम सुगंधित पदार्थ बनाने में प्रयोग किया जाता है तो एथिल एसीटेट का प्रयोग होता है। चूने के पानी को दूधिया कर देता है तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस चूने के पानी को दूधिया कर देता है। क्वेश्चन ये पूछा गया है शिफ्ट में, पहली शिफ्ट में पूछा गया है। समुद्र जल में सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाला लवण कौन सा है? तो सोडियम क्लोराइड है। साधारण नमक का रासायनिक नाम क्या है? तो सोडियम क्लोराइड बोलते हैं, NaCl। चांदी का निष्कर्षण होता है तो अर्जेंटाइट के द्वारा चांदी का निष्कर्षण होता है। हॉर्न सिल्वर अयस्क किसका है? तो ये चांदी का अयस्क है। लेंज का नियम आवश्यक है तो ऊर्जा के संरक्षण के लिए लेंज का नियम आवश्यक है। सोनार प्रयोग किया जाता है तो नौ संचालकों के द्वारा सोनार का यूज होता है। सेल्सियस और फ़ारेनहाइट तापमान जो तापमापी होते हैं एक ही मान प्रदर्शित करते हैं कितने पर? तो माइनस चालीस डिग्री पर। वस्तु की मात्रा बदलने पर अपरिवर्तित रहेगा तो घनत्व बिल्कुल नहीं बदलेगा वस्तु की मात्रा बदलने पर। धूप के चश्मे की क्षमता कितनी होती है? तो जीरो डायोप्टर होती है। दूरबीन के आविष्कारक कौन है? तो गैलीलियो हैं। संसार का सबसे बड़ा पक्षी कौन सा है? तो शुतुरमुर्ग है। जीव जगत का सबसे बड़ा संघ कौन सा है? तो ऑर्थोपोडा जीव जगत का सबसे बड़ा संघ है। एटीपी का निर्माण घटक है तो फ्रक्टोज एटीपी का निर्माण घटक है। लैक्रिमल ग्रंथियां स्रावित करती हैं तो आंसू स्रावित करती हैं। आहार नाल में स्टार्च के पाचन में अंतिम उत्पाद क्या है? तो माल्टोज है। स्त्रियों की नसबंदी को क्या कहा जाता है? तो ट्यूबेक्टोमी कहा जाता है। पुरुषों की नसबंदी को क्या कहा जाता है? तो बेसेक्टोमी कहा जाता है। दूध में वसा मापने का यंत्र क्या है? तो क्यूटायरोमीटर के द्वारा दूध में वसा का माप किया जाता है। घी में वसा की मात्रा कितनी होती है? तो 99% वसा होता है। घी और दूध का पीला रंग का कारण क्या है? तो कैरोटीन घी और दूध के पीले रंग का कारण है।
Centre for DNA fingerprint and diagnostic अवस्थित है तो ये हैदराबाद में अवस्थित है। सेलुलर और मॉलिक्यूलर जीव विज्ञान का केंद्र स्थित है तो ये आपका हैदराबाद में स्थित है। अस्थियों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो ऑस्टियोलॉजी अस्थियों का अध्ययन कहलाता है। कुछ अध्ययन देख लेंगे। जनसंख्या का अध्ययन डेमोग्राफी, पक्षियों का अध्ययन ऑर्निथोलॉजी, एंड एंटोमोलॉजी अध्ययन है तो ये कीटों का अध्ययन है एंटोमोलॉजी। रेशम के कीड़े पालन को क्या कहा जाता है? तो सेरीकल्चर कहा जाता है। सबसे बड़ा स्तनी कौन होता है? तो ब्लू व्हेल, नीली व्हेल, नीली मछली जो होती है आपकी। डॉल्फिन वर्गीकृत किए गए हैं तो ये स्तनी होते हैं डॉल्फिन। डायनासोर थे तो ये मैसोजोइक सरीसृप कहा जाता है डायनासोर को। ऑक्टोपस हैं तो ऑक्टोपस एक मृदु कवची जीव है। मछली का लीवर भरपूर होता है तो विटामिन डी से भरपूर होता है। मछलियों में श्वसन होता है तो गिल्स के द्वारा मछलियों में श्वसन होता है। हरा प्रोटोजोआ कहलाता है तो युगलिना हरा प्रोटोजोआ कहलाता है। आधुनिक एंटीसेप्टिक सर्जरी के जनक कौन है? तो जोसेफ लिस्टर हैं। भारत में प्रथम बार हृदय का सफल प्रत्यारोपण करने का श्रेय किसको जाता है? तो डॉक्टर पी वेणुगोपाल ने सबसे पहले हृदय का सफल प्रत्यारोपण किया था। भारत की बात हो रही है। हृदय का पहला प्रतिस्थापन पूरे विश्व में, तो विश्व में डॉक्टर क्रिश्चियन बर्नार्ड के द्वारा किया गया था। बेकरी में ब्रेड बनाने के लिए यीस्ट का उपयोग किया जाता है तो ब्रेड को मुलायम और लचीला बनाने के लिए। डबल रोटी बनाने में प्रयोग होता है तो यीस्ट का प्रयोग होता है। दूध से दही बनाने में सहायक बैक्टीरिया कौन सा है? तो लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया। गोताखोर सांस लेते हैं तो ऑक्सीजन तथा हीलियम गैसों के मिश्रण से। वेल्डिंग में प्रयुक्त गैस कौन सी है? तो एसिटिलीन एवं ऑक्सीजन वेल्डिंग में प्रयुक्त गैस है। एक माइक्रोन कितने बराबर होता है? मिलीमीटर की बात हो रही है तो 0.001 मिलीमीटर। एक न्यूटन बराबर होता है तो 10 के ऊपर 5 की घात डाइन के बराबर होता है एक न्यूटन। एक जूल किसके बराबर होता है? तो 10 के ऊपर 7 की घात अर्घ के बराबर होता है। एक क्वेश्चन आया है इससे मिलता जुलता। नाभिक का आकार क्या होता है? तो 10 के ऊपर माइनस पंद्रह की घात मीटर। परमाणु नाभिक की खोज किसने की? तो रदरफोर्ड ने की। परमाणु की प्रभावी त्रिज्या कितनी होती है? 10 के ऊपर माइनस दस की घात मीटर। एक पिको सेकंड बराबर कितना होता है? तो एक पिको सेकंड बराबर होता है 10 के ऊपर माइनस बारह की घात सेकंड।
नमस्कार, जय हिंद। All Exam Guide Guru के यूट्यूब चैनल पर मैं सुजीत पांडे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। हमारे चैनल पर आपको gk की तैयारी कराई जाती है। हमने 30 साल से भारत के सभी एग्जामों में जो क्वेश्चन बार बार रिपीट हुए हैं, दस हजार GK MCQ objective type question छांटे हैं, उनकी एक पीडीएफ बना ली है जो हमारे चैनल पर आपको पढ़ाया भी जाता है। व्हाट्सएप पर आप सभी को वो पीडीएफ मिल जाएगी, जिसको भी वो पीडीएफ चाहिए है। gk gs के क्वेश्चन रहेंगे आपके, जिसको भी पीडीएफ चाहिए व्हाट्सएप पर मिल जाएगी। तीन सौ रुपए की ये पीडीएफ है, लेकिन अभी सभी के एग्जाम चल रहे हैं, सभी स्टूडेंट के लिए डिस्काउंट है, चाहे वो नया हो चाहे पुराना। नाइन्टी नाइन रुपए में वो पीडीएफ मिल रही है। आपको नीचे एक नंबर शो हो रहा होगा, इस नंबर पर आप कॉल करके या व्हाट्सएप करके वो पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, जिसको भी पीडीएफ चाहिए नीचे दिए गए नंबर पर संपर्क कर लेना। बहुत बहुत धन्यवाद।
गैसोहल मिश्रण किसका होता है? तो पेट्रोल और इथेनॉल का मिश्रण होता है गैसोहल। हाइड्रोकार्बन के प्राकृतिक स्रोत क्या है? तो कच्चा तेल हाइड्रोकार्बन का प्राकृतिक स्रोत है। पेट्रोलियम के विभिन्न अवयव अलग किए जाते हैं तो भंजन, भंजक आसवन विधि द्वारा अलग किए जाते हैं। पेट्रोल मिश्रण होता है तो हाइड्रोकार्बन का मिश्रण होता है पेट्रोल। पेट्रोलियम की गुणवत्ता प्रदर्शित की जाती है तो ऑक्टेन नंबर के द्वारा। कपड़े के जंग कपड़े के जंग के धब्बे हटाने के लिए प्रयुक्त होता है तो ऑक्सैलिक अम्ल का यूज होता है कपड़े में जंग के धब्बे हटाने के लिए। धोवन सोडा का रासायनिक नाम क्या है? तो sodium carbonate Na2CO3। Question आ चुका है, ये वाला क्वेश्चन आया है ग्रुप डी में। बेकिंग सोडा, खाने का सोडा, रासायनिक नाम क्या है? तो सोडियम बाइकार्बोनेट बोलते हैं, NaHCO3। ये, ये भी आया एक शिफ्ट में। सोना चांदी के शुद्धिकरण में प्रयोग किया जाता है तो नाइट्रिक अम्ल HNO3 का प्रयोग किया जाता है। चांदी का लैटिन नाम क्या है? तो अर्जेंटम चांदी का एजी, एजी बोलते हैं चांदी का लैटिन नाम। सोने का लैटिन नाम क्या है? तो उसको बोलते हैं एयू, ओरम, ओरम और अर्जेंटम, सोना और चांदी। स्टील को कठोर बना, प्र-, कठोरता प्रदान करने के लिए मिलाई जाती है तो क्रोमियम मिलाया जाता है स्टील के अंदर। सोने के आभूषण बनाते समय उसे कठोर बनाने के लिए क्या मिलाया जाता है? तो उसमें तांबे का यूज होता है। पीतल मिश्र धातु है तो तांबा एवं जस्ता की मिश्र धातु है पीतल। पोर्टलैंड सीमेंट का मुख्य घटक क्या होता है? तो चूना रहता है उसमें, सिलिका और एल्यूमिना। ये क्वेश्चन भी पिछले ग्रुप डी में आया था, इस बार नहीं, पिछले ग्रुप डी में। पोर्टलैंड सीमेंट का आविष्कार किसने किया? जोसेफ स्पीडिन, स्पीडिन ने किया है। टेप रिकॉर्डर की टेप लेपित होती है तो पैरामैग्नेटिक चूर्ण से। फेराइड, अ, फेराडे किसकी इकाई है? तो धारिता की इकाई है फेराडे। यूरेनियम का प्रमुख घटक क्या होता है? तो पिच ब्लेड यूरेनियम का प्रमुख घटक है। डीडीटी कीटाणुनाशक बनाया जाता है तो क्लोरल के द्वारा। डायनामाइट का मुख्य प्रमुख अवयव क्या है? तो नाइट्रोग्लिसरीन, ये डायनामाइट का प्रमुख अवयव है। आरडीएक्स का अन्य नाम क्या है? तो साइक्लोनाइट कहा जाता है आरडीएक्स को। आरडीएक्स का पूरा नाम क्या है? तो research and development, developed explosive, RDX का पूरा नाम है। टीएनटी का पूरा नाम क्या है? तो ट्राई नाइट्रोटॉलुइन, ये टीएनटी का पूरा नाम है। डीडीटी का पूरा नाम क्या है? डीडीटी आप सभी को पता होगा, डाइक्लोरो डाइफेनाइल ट्राइक्लोरोइथेन, डीडीटी का पूरा नाम। तरंग दैर्ध्य की एसआई इकाई क्या है? तो मीटर या एंगस्ट्रॉम तरंग दैर्ध्य की एसआई इकाई है। तांबा का निष्कर्षण होता है तो कॉपर पाइराइट से तांबे का निष्कर्षण होता है। एल्यूमिनियम का निष्कर्षण होता है तो बॉक्साइड से एल्यूमिनियम का निष्कर्षण होता है। लोहे का निष्कर्षण होता है हेमेटाइट से लोहा निकाला जाता है। पृथ्वी पर पाए जाने वाला यूरेनियम कौन सा है? तो यूरेनियम 238। भूपर्पटी पर सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाला तत्व कौन सा है? तो ऑक्सीजन। कपूर को शुद्ध किया जाता है तो ऊर्ध्वपातन विधि के द्वारा कपूर को शुद्ध किया जाता है। किसी ठोस पदार्थ को का बिना द्रव में बदले सीधे वाष्प में परिवर्तित हो जाना क्या कहलाता है? तो उसको ऊर्ध्वपातन कहते हैं। <clears throat> पेंसिल का सीसा बना होता है तो ग्रेफाइट का बना होता है। कार्बन के दो अपर रूप हैं तो हीरा और ग्रेफाइट कार्बन के दो अपर रूप हैं। कोलाइड में प्रक्षेपित कणों का आकार होता है 10 के ऊपर माइनस पांच की घात से लेकर 10 के ऊपर माइनस सात की घात सेंटीमीटर। निलंबन में प्रक्षेपित कणों का आकार क्या होता है? 10 के ऊपर माइनस पांच की घात सेंटीमीटर। प्रयोगशाला में उपयोग में लाए जाने वाला लिटमस पत्र प्राप्त किया जाता है तो लाइकेन से प्राप्त होता है। अम्ल में कौन से तत्व के परमाणु अनिवार्य रूप से रहते हैं? तो हाइड्रोजन के परमाणु अनिवार्य रूप से रहते हैं। लाल लिटमस पत्र को नीला कर देता है तो क्षार लाल लिटमस पेपर को नीला कर देता है। नीला लिटमस पेपर को लाल कर देता है तो अम्ल कर देता है। जल में घुलनशील भस्म कहलाता है तो क्षार जल में घुलनशील भस्म है। क्षार का स्वाद कैसा होता है? तो कड़वा और तीखा होता है, कड़वा या तीखा।
अम्लों का स्वाद अम्ल थोड़े खट्टे होते हैं। शुद्ध जल का पीएच मान कितना होता है? पीएच मान के क्वेश्चन याद कर लेना, 100% आपको आने वाले एग्जाम में मिलेंगे। अगली जो शिफ्ट आगे शिफ्ट होगी, 7 होता है शुद्ध जल का पीएच मान। क्षारीय विलयन का पीएच मान कितना होता है? 7 से अधिक। अम्लीय विलयन 7 से कम। उदासीन विलयन का पीएच मान 7, तो शुद्ध जल उदासीन कहलाएगा। पीएच मान का निर्धारण किया जा, किया था तो सोरेनसन ने किया था। समुद्री दूरी मापने की इकाई क्या है? तो नॉटिकल मील है। डॉपलर प्रभाव संबंधित है तो ध्वनि से संबंधित है डॉपलर प्रभाव। बर्फ की गुप्त ऊष्मा कितनी है? तो 80 किलो कैलोरी। द्रवों का आपेक्षिक घनत्व मापक है तो हाइड्रोमीटर से द्रवों का आपेक्षिक घनत्व मापते हैं। वायुमंडल की आर्द्रता मापी जाती है तो हाइग्रोमीटर के द्वारा। ज्योति तीव्रता का मात्रक है तो कैंडेला ज्योति तीव्रता का मात्रक है। लेंस की क्षमता का मात्रक क्या है? तो डायोप्टर है। सार्स है तो सार्स एक विषाणु जनित रोग है। एचआईवी द्वारा होने वाला रोग कौन सा है? तो एड्स है। क्वेश्चन आया था एलिसा टेस्ट किसके लिए किया जाता है? देखो आपको इस पीडीएफ में है, ये देखो आप, ये देखो क्वेश्चन। एचआईवी की जांच के लिए कौन सा टेस्ट होता है? तो एलिसा टेस्ट, एलिसा परीक्षण होता है एचआईवी की जांच के लिए। एथलीट फुट रोग होता है तो ये फंगस से होता है एथलीट फुट रोग। डिप्थीरिया रोग से ग्रस्त अंग कौन सा है? तो गला डिप्थीरिया रोग से ग्रस्त अंग है। ग्लूकोमा व ट्रैकोमा बीमारी है तो आंखों की बीमारी है ग्लूकोमा और ट्रैकोमा। जिसको पीडीएफ चाहिए दस हजार gk MCQ बनाए हमने और उसमें से क्वेश्चन फंस भी रहे हैं। आपको नंबर दिख रहा होगा, आप इस नंबर पर कॉल कीजिए। ये ग्रुप डी के लिए नहीं, आगे जितने भी एग्जाम आप कभी भी देंगे पूरे जीवन भर ये पीडीएफ आपको हमेशा काम में आएगी। तो दिए गए नंबर पर कॉल कीजिए, व्हाट्सएप पे हाई लिख के भेजिए, पीडीएफ लिख के भेजिए, आपको वहां पर फोन पे, गूगल पे, पेटीएम के थ्रू आप पेमेंट करके पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। जरूर पीडीएफ ले लेना, क्वेश्चन फंस रहे हैं ग्रुप डी में भी और आगे जितने भी एग्जाम दोगे, चाहे स्टेट चाहे सेंट्रल, सब में क्वेश्चन आएंगे, देखना इतनी शानदार बनाई है उसको। ओआरटी ओरल रिहाइड्रेशन थेरेपी किससे संबंधित है? तो ये अतिसार से संबंधित है। कैंसर के प्रसिद्ध दवा टैक्सोल किस वृक्ष से प्राप्त होती है? तो यू वृक्ष से, Y E W S, yew वृक्ष से प्राप्त होती है। कीमोथेरेपी का इस्तेमाल किया जाता है तो कैंसर के इलाज में किया जाता है। कैंसर का अध्ययन कहलाता है तो ऑन्कोलॉजी कैंसर का अध्ययन कहलाता है। कोबाल्ट पाया जाता है तो विटामिन बी ट्वेल्व में कोबाल्ट पाया जाता है। कैंसर के इलाज में प्रयोग किया जाता है तो कोबाल्ट सिक्सटी को कैंसर के इलाज में प्रयोग किया जाता है। नाभिकीय रिएक्टरों में ईंधन के रूप में प्रयोग किया जाता है तो यूरेनियम का प्रयोग होता है नाभिकीय रिएक्टरों में ईंधन के रूप में। घरेलू फ्यूज तार किससे बना होता है तो किस कैसा होता है? तो घरेलू फ्यूज तार उसका निम्न गलनांक होता है कि शॉर्ट सर्किट हो तो तुरंत वो टूट जाए, फ्यूज उड़ गया, सुना होगा फ्यूज उड़ गया, तो गलनांक बहुत कम होता है, जल्दी टूट जाता है, उससे बाकी आपके इक्विपमेंट बच जाते हैं। टेलीफोन के आविष्कारक थे तो ग्राहम बेल टेलीफोन के आविष्कारक थे। टेलीफोन लाइन में प्रवाहित ऊर्जा होती है तो विद्युत ऊर्जा होती है। फ्यूज का तार बना होता है सीसा और टिन का बना होता है। रेक्टिफायर का प्रयोग होता है तो एसी को डीसी में बदलने के लिए रेक्टिफायर का यूज किया जाता है। ट्रांसफार्मर का कार्य क्या है? उच्च एसी वोल्टेज को निम्न एसी वोल्टेज में और निम्न एसी वोल्टेज को उच्च एसी वोल्टेज में बदलना ट्रांसफार्मर का कार्य है। ट्रांसफार्मर प्रयुक्त होता है तो मेनली ये एसी परिपथ के लिए प्रयुक्त होता है। डायोड से धारा बहती है तो एक दिशा में डायोड से धारा बहती है। ताप का एसआई मात्रक क्या है? तो केल्विन ताप का एसआई मात्रक है। ट्रांसफार्मर का क्रोड बना होता है तो नर्म लोहे का ट्रांसफार्मर का क्रोड बना होता है। रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परावर्तित करता है तो बैटरी जो है ये रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलती है।
विद्युत मोटर बदलता है तो विद्युत मोटर विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में, मतलब इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में बदलेगा विद्युत मोटर। डायनेमो परिवर्तित करता है तो डायनेमो आपका जो है ये यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलेगा, उल्टा करता है जस्ट मोटर के अपोजिट करता है। डायनेमो, विद्युत motor, transformer, microphone, loud speaker आदि सबके नाम याद रखना। ये सभी किस काम, किस सिद्धांत पर कार्य करते हैं, तो ये जितने भी है ना ये विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करते हैं। क्या क्या? डायनेमो, विद्युत motor, transformer, microphone, loud speaker आदि। विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव को सर्वप्रथम अवलोकित किया तो अर्नेस्ट ने सबसे पहले विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव को अवलोकित किया। विषुवत रेखा पर नति कोण का मान कितना होता है तो जीरो डिग्री होता है। चुंबकीय सुई का अक्ष भौगोलिक अक्ष के साथ कितना कोण बनाता है तो 18 डिग्री का कोण बनाता है। ध्रुवों पर नमन कोण होता है तो ध्रुवों पर आपका नमन कोण होगा 90 डिग्री। चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का एसआई मात्रक क्या है तो टेस्ला या फिर न्यूटन प्रति एम्पियर मीटर, या फिर इसको वेबर में कन्वर्ट करेंगे तो वेबर प्रति मीटर स्क्वायर। चुंबकीय क्षेत्र का सीजीएस मात्रक क्या है तो गॉस चुंबकीय क्षेत्र का सीजीएस मात्रक है। चुंबकीय सुई संकेत करती है तो चुंबकीय सुई हमेशा उत्तर की तरफ संकेत करती है, ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। चुंबकीय चुंबकत्व खत्म हो जाता है तो यदि आप चुंबक को पीटेंगे या गर्म करेंगे तो उसका जो चुंबकत्व है वो खत्म हो जाएगा। चुंबक के असमान ध्रुवों में क्या होता है तो जो असमान ध्रुव रहेंगे उसमें आकर्षण होगा। चुंबक के समान ध्रुवों में क्या होगा तो विकर्षण होगा। स्थायी चुंबक कैसे बनाया जाता है तो स्थायी चुंबक इस्पात का यूज करके बनता है। किसका यूज करके? इस्पात का यूज करके स्थायी चुंबक बनता है। अस्थायी चुंबक कैसे बनता है तो अस्थायी चुंबक बनेगा लोहे का, नर्म लोहे, सॉफ्ट आयरन का यूज करके। अच्छा, एक क्वेश्चन आया था, कमेंट करके बताइए कि ट्रांसफार्मर में जो कोर होती है वो किसकी बनी होती है? ट्रांसफार्मर में कोर किसकी बनी होती है बताइए, कठोर आयरन या नर्म आयरन, कठोर लोहा या नर्म लोहा? ट्रांसफार्मर में जो कोर होती है वो किसकी बनी होती है, कमेंट करके बताइए। स्वतंत्रता पूर्वक लटका चुंबक इंगित करता है तो स्वतंत्रता पूर्वक लटका जो चुंबक है वो उत्तर दक्षिण दिशा को इंगित करेगा। अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें पूछा गया आपसे प्राकृतिक प्राकृतिक चुंबक होता है तो प्राकृतिक चुंबक जो है लोहे का ऑक्साइड कहलाता है। वैद्युत अपघटन में अवकरण या रिडक्शन होता है तो कैथोड पर रिडक्शन होता है विद्युत अपघटन में। अगला क्वेश्चन देखिए, एक कार की बैटरी प्रयुक्त विद्युत अपघट्य होती है तो कार की बैटरी में प्रयुक्त विद्युत अपघट्य जो होता है वो होता है आपका सल्फ्यूरिक अम्ल होता है उसमें। लेड या शीशा संचायक बैटरी में प्रयुक्त अम्ल कौन सा है? सल्फ्यूरिक अम्ल है। गैलेना अयस्क है तो गैलेना सीसे का अयस्क है। संचायक बैटरियों में प्रयुक्त धातु कौन सी है तो सीसा है। शुष्क सेल का एनोड बना होता है तो कार्बन का बना होता है। शुष्क सेल का कैथोड बना होता है तो जस्ते का बना होता है। शुष्क सेल में संग्रहित ऊर्जा होती है तो रासायनिक ऊर्जा होती है। प्राथमिक सेल क्या है तो शुष्क सेल है। तड़ित चालक बना होता है तो तांबे का बना होता है तड़ित चालक। तड़ित चालक का आविष्कारक कौन है तो बेंजामिन फ्रैंकलिन ने तड़ित चालक का आविष्कार किया।
पनडुब्बी के अंदर से बाहर देखने के लिए किसका प्रयोग होता है? तो पेरिस्कोप का यूज होता है। ऑप्टिकल फाइबर के आविष्कारक कौन थे? तो T H Maiman optical fibre के आविष्कारक थे। चंद्रमा के लिए पलायन वेग कितना है? तो यहां पर अपडेट कर लो, ये प्रिंटिंग मिस्टेक है, 2.37 या इसको बोल सकते हो करीब आप तीन, 2.37 या फिर 2.4 बोल सकते हो आप, माफ कीजिएगा 2.4 किलोमीटर प्रति सेकंड बोल सकते हो, इसको अपडेट कर लेना, ठीक है। चंद्रमा का पलायन वेग। अगला क्वेश्चन देखिए, चंद्रमा के बाद पृथ्वी और सूर्य दोनों का पढ़ लेते हैं। सूर्य का पलायन वेग कितना है? तो 42 किलोमीटर प्रति सेकंड सूर्य का पलायन वेग है। पृथ्वी का पलायन वेग कितना है? तो 11.2 किलोमीटर पृथ्वी का पलायन वेग है, प्रति सेकंड की बात हो रही है ये। किसी पदार्थ के एक ग्राम संहति का द्रव्यमान लेकर इसका ताप एक डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ाने के लिए पदार्थ को दी गई ऊष्मा क्या कहलाती है? तो इस प्रकार की ऊष्मा को विशिष्ट ऊष्मा कहा जाता है। उत्प्लावकता का सिद्धांत दिया था तो आर्किमिडीज ने उत्प्लावकता का सिद्धांत दिया था। कोई वस्तु द्रव में अंशतः या पूर्णतः डुबाई जाती है तो उसके भार में कमी प्रतीत होती है, किसके कारण? तो उत्प्लावन बल के कारण उसके भार में कमी प्रतीत होगी। गड्ढे में भरे पानी पर मिट्टी का तेल छिड़कने पर मगर जो है मच्छर होते हैं वो मर जाते हैं, ऐसा क्यों होता है? तो मिट्टी का तेल छिड़केंगे तो वहां पर पृष्ठ तनाव कम हो जाएगा, जिससे मच्छर के लार्वा और मच्छर जो रहेंगे वो मर जाते हैं। पृथ्वी के केंद्र पर जी का मान कितना होता है? तो पृथ्वी के केंद्र पर यदि आप नापेंगे तो शून्य होगा जी का मान। जी का मान अधिक कहां पर होगा? तो जी का मान सबसे अधिक होता है ध्रुवों पर। जी का मान कम कहां होता है? तो विषुवत रेखा पर जी का मान कम होता है। चंद्रमा पर गुरुत्वीय त्वरण का मान पृथ्वी के मान से कितना होता है? तो एक बटे छह भाग होता है। गुरुत्वीय त्वरण जी का मान होता है तो 9.8 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, ये गुरुत्वीय त्वरण जी का मान होता है। घड़ी की भरी हुई चाबी में संचित ऊर्जा कौन सी होती है? तो भरी हुई चाबी में संचित ऊर्जा होती है आपकी स्थितिज ऊर्जा। पानी से भरे किसी बर्तन में पड़ा हुआ सिक्का थोड़ा सा ऊपर उठा दिखाई देता है, उसका कारण क्या है? तो प्रकाश के अपवर्तन के कारण। प्रेशर कुकर में खाना जल्दी पकता है, ऐसा क्यों? तो पानी का क्वथनांक बढ़ जाता है इसलिए। पानी से भरे गिलास में एक बर्फ का टुकड़ा है, तैर रहा है, यदि टुकड़ा जब पूरा पिघल जाएगा तो पानी ऊपर बढ़ जाएगा या नीचे? तो पानी अपरिवर्तित रहेगा, पानी का स्तर अपरिवर्तित रहेगा। दाब बढ़ने पर बर्फ का गलनांक पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो दाब बढ़ेगा तो बर्फ का गलनांक आपका घट जाएगा। बैरोमीटर में पारे के स्तंभ का धीरे धीरे चढ़ना किसका सूचक होता है? तो स्वच्छ व साफ मौसम का सूचक होता है। वायु दाब मापी में पारे के स्तंभ का अचानक गिरना सूचक होता है तो आंधी या तूफान का सूचक होता है। वायु दाब मापी में पारे के स्तंभ का धीरे धीरे गिरना किसका सूचक होता है? तो वर्षा की संभावना होती है। एक वायुमंडलीय दाब किसके बराबर होता है? दस के ऊपर पांच घात न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर के बराबर होता है। वायुमंडलीय दाब का मापक क्या है? तो बैरोमीटर से मापते हैं। ब्रह्मांड में सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाला तत्व क्या है? तो हाइड्रोजन है। वायुमंडल में नाइट्रोजन का प्रतिशत बताइए तो अठहत्तर प्रतिशत नाइट्रोजन है। अक्रिय गैसों की खोज किसने की थी? तो रैमजे ने की थी। वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाला अक्रिय गैस कौन सी है? तो ऑर्गन है। वायुमंडल में नहीं पाई जाने वाली अक्रिय गैस कौन सी है? तो रेडॉन वायुमंडल में नहीं पाई जाती है।